दोस्तों नमस्कार, आज हम आपको बड़ा ही दिलचस्प किस्सा सुनाने जा रहे हैं, मिथुन चक्रवर्ती और श्रीदेवी की प्रेम की कहानी। जी हाँ, 70 और 80 के दशक के फेमस एक्टर मिथुन चक्रवर्ती जितना अपने filmy करियर को लेकर लाइमलाइट में रहे, उतना ही अपनी पर्सनल लाइफ में भी उन्होंने उतनी ही सुर्खियां बटोरी। शादीशुदा होते हुए भी मिथुन का दिल अपने को स्टार श्रीदेवी पर आ गया था। दोनों गुपचुप तरीके से प्यार किया और प्यार में इस तरीके से पागल थे कि दोनों उसी गुपचुप तरीके से शादी भी कर ली और इसकी भनक किसी को भी नहीं लगी। श्रीदेवी और मिथुन चक्रवर्ती की शादी की न कोई तस्वीर है न कोई सबूत है, लेकिन विकिपीडिया पेज पर श्रीदेवी और मिथुन चक्रवर्ती को पति पत्नी बताया गया है। मिथुन और श्रीदेवी का रिश्ता 3 साल तक खूब बेहतरीन तरीके से चला, फिर दोनों अलग हो गए। आखिर क्यों श्रीदेवी ने मिथुन चक्रवर्ती से अपनी शादी तोड़ी? चलिए आपको हम कहानी का दिलचस्प भाग सुनाते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। सर ये काम आप अवश्य। जब मिथुन चक्रवर्ती ने अपना कैरियर शुरू किया था तब वे काफ़ी स्मार्ट दिखते थे, बहुत लड़कियां उन पर मरती थी। एक्टर ने साल उन्नीस सौ उनासी में एक्ट्रेस योगिता बाली से शादी कर ली। शादी के बाद उन्नीस सौ चौरासी में फिल्म जाग उठा इंसान में मिथुन चक्रवर्ती और श्रीदेवी दोनों साथ काम किया। रिपोर्टर्स की माने तो इस फिल्म के शूटिंग के दौरान दोनों की नज़दीकियां बढ़ गई। श्रीदेवी के लिए मिथुन ने अपनी बीवी को धोखा दिया। उन्होंने श्रीदेवी से दूसरी शादी कर ली, वो भी पत्नी को बिना तलाक दिए हुए। अब आप सोच सकते हैं कि दो बच्चे उस समय थे, उसके बाद भी उन्होंने गुपचुप तरीके से शादी कर ली। उस वक्त मिथुन के दो बच्चे भी थे। रिपोर्ट्स की माने तब योगिता बाली को जब ये बात का पता चला, शादी के बारे में पता चला, तो उन्होंने खुद को ख़त्म करने की कोशिश की। वह पंखा में अपना दुपट्टा बांध करके पंखा पर फेंकती थी और स्विच ऑन दी थी कि वैसे ही मिथुन चक्रवर्ती आ गए और उन्होंने किसी तरीके से योगिता बाली को उतारा। योगिता बाली से पूछा कि आप ऐसा क्यों कर रही हैं? योगिता बाली ने कहा कि मैं आपको दूसरे के साथ शादी मैं करने नहीं दूंगी, नहीं तो मैं अपना जान दे दूंगी। फिर मिथुन चक्रवर्ती ने स्वीकार किया कि मैं ऐसा गलती नहीं करूंगा, आप ऐसा मत करिए। मिथुन चक्रवर्ती, हालांकि एक इंटरव्यू में मिथुन चक्रवर्ती की पत्नी ने स्वीकार किया कि मैं मिथुन को दूसरी पत्नी के साथ भी रहने के लिए तैयार हूं, लेकिन मैं मिथुन चक्रवर्ती से अलग नहीं हो सकती। आगे का किस्सा और भी दिलचस्प होने वाला है। जी हाँ, आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि किस परिस्थिति में शादी हुई थी मिथुन चक्रवर्ती के प्रेमिका श्रीदेवी को Boney Kapoor के साथ।
अफसोस था कि श्रीदेवी और मिथुन चक्रवर्ती का जो रिश्ता था वो तीन साल ही चला। जब श्रीदेवी को लगा कि मिथुन अपनी पहली बीवी को नहीं छोड़ेंगे तो उन्होंने एक्टर एक्टर से अलग होने का फैसला कर लिया। हालांकि कभी भी श्रीदेवी और मिथुन चक्रवर्ती ने डाइवोर्स एक दूसरे को नहीं दिया। साल 1988 में श्रीदेवी और मिथुन अलग हो गए। कहा जाता है कि मिथुन के कहने पर ही श्रीदेवी ने पहले बोनी कपूर को राखी बांधी थी, क्योंकि मिथुन चक्रवर्ती को लगता था कि बोनी कपूर और श्रीदेवी के बीच कुछ ना कुछ है, तो राखी बंधवा दिया था ताकि वो भाई बहन के रिलेशन में बंध जाएं। जिसके बाद उन्होंने फिर वही बोनी कपूर से शादी कर ली। वहीं दूसरी ओर श्रीदेवी से अलग होने के बाद मिथुन चक्रवर्ती का जो शादीशुदा जिंदगी था वो नॉर्मल हो गया। मिथुन चक्रवर्ती की पत्नी योगिता बाली ने दो बच्चा तो था ही, तीसरा बच्चा को भी जन्म दिया। अब श्रीदेवी ने बोनी कपूर से शादी भी कर ली। रिपोर्टर्स की माने तो शादी के वक्त, जिस समय शादी होता उस वक्त पाँच महीने का प्रेग्नेंट थी श्रीदेवी। जी हाँ, पाँच महीने का बच्चा था उनके पेट में, जो jahanvi Kapoor के जाह्नवी के जन्म के बाद श्रीदेवी ने बोनी कपूर के साथ ये बात का खुलासा किया था। बता दें कि एक्ट्रेस श्रीदेवी अब हमारे बीच नहीं रहे। साल 1918 में उनकी दुबई में मौत हो गई। श्रीदेवी के मौत के बाद कई सवाल उठे। श्रीदेवी की दो बेटियां हैं, jahanvi Kapoor और खुशी कपूर। जहानवी bollywood में डेब्यू कर चुकी हैं, हालांकि खुशी अभी वो डेब्यू नहीं की हैं। तो आप देखें कि मिथुन चक्रवर्ती और श्रीदेवी के बीच में कैसी कहानी थी, और आप ये बता सकते हैं कि jahanvi Kapoor जो थी वो आखिर बेटी किसकी थी, मिथुन चक्रवर्ती का या बोनी कपूर का। इन्हीं बातों के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। फैसला है आपका। दोनों के बीच में रिलेशन आपको कैसा दिखता है या दोनों का कौन सा फिल्म आपको सबसे अच्छा लगा है, कमेंट करके बस बताएंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।